पाठ छह, कारक, case. निम्नलिखित वाक्यों को ध्यान से पढ़ो और समझो। राम ने रावण को बाण से मारा। नदी के तट पर अनेक वृक्ष हैं। पहले वाक्य में यदि ने, को, से चिन्हों को हटा दिया जाए तो वाक्य इस प्रकार बनेगा। राम रावण बाण मारा, जो अस्पष्ट तथा अटपटा है। इसी प्रकार दूसरे वाक्य में यदि के, पर चिन्हों को हटा दिया जाए तो वाक्य बनेगा, नदी तट अनेक वृक्ष हैं। यह भी अस्पष्ट तथा अटपटा है। ये चिन्ह वाक्य में आए संज्ञा सर्वनाम शब्दों का आपस में तथा क्रिया के साथ संबंध प्रकट करते हैं। कारक चिन्हों के बिना भी वाक्य में आए संज्ञा सर्वनाम तथा क्रिया का आपस में संबंध प्रकट होता है। जैसे लड़के हॉकी खेल रहे हैं, राधा पुस्तक पढ़ रही है। प्रथम वाक्य में एक खेलने का काम लड़के कर रहे हैं, इसलिए लड़के कर्ता कारक हैं। दो खेल रहे हैं, क्रिया का फल हॉकी पर पड़ता है, इसलिए हॉकी कर्म कारक है। इसी प्रकार दूसरे वाक्य में राधा कर्ता तथा पुस्तक कर्म कारक है। कारक case संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उनका संबंध क्रिया तथा वाक्य के दूसरे शब्दों के साथ पता चले उसे कारक कहते हैं। जैसे राम ने रावण को बाण से मारा। परसर्ग संज्ञा या सर्वनाम का आपस में तथा क्रिया के साथ संबंध बताने के लिए जो चिन्ह लगाए जाते हैं उन्हें कारक चिन्ह या परसर्ग कहते हैं। कारक के भेद, काइंड्स ऑफ case. कारक के आठ भेद होते हैं। एक, कर्ता कारक, नॉमिनेटिव case. दो, कर्म कारक, Objective case. तीन, करण कारक, इंस्ट्रूमेंटल case. चार, संप्रदान कारक, Dative Case.
पांच, अपादान कारक एब्लेटिव CASE. छह, संबंध कारक Possessive CASE. सात, अधिकरण कारक लोकेटिव CASE. आठ, संबोधन कारक Vocative CASE. एक, कर्ता कारक नॉमिनेटिव CASE. शब्द के जिस रूप से कार्य के करने वाले का बोध हो उसे कर्ता कारक कहते हैं। इसका चिन्ह ने है। इसका प्रयोग सकर्मक क्रियाओं के साथ केवल भूतकाल में होता है, जैसे एक, राम ने पत्र लिखा। दो, राम पत्र लिखता है। तीन, राम पत्र लिखेगा। तीनों वाक्यों में क्रिया को करने वाला राम है, अतः राम कर्ता कारक है। पहला वाक्य भूतकाल में है, अतः कर्ता के बाद ने चिन्ह लगा है। दो, कर्म कारक Objective CASE. क्रिया का फल जिस शब्द पर पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। इसका चिन्ह को है। इसका उपयोग कुछ विशेष दशाओं में ही होता है, जैसे एक, राम ने रावण को मारा। दो, रमेश पुस्तक पढ़ता है। दूसरे वाक्य में पढ़ता है, क्रिया का फल पुस्तक पढ़ रहा है, अतः पुस्तक कर्म कारक है। यहाँ को चिन्ह का प्रयोग नहीं हुआ है। पहचान, क्रिया से पहले क्या अथवा किसको लगाकर प्रश्न कीजिए, जो उत्तर मिले वह कर्म कारक होगा। जैसे राम ने रावण को मारा, किसको मारा? रावण को, कर्म कारक। तीन, करण कारक इंस्ट्रूमेंटल CASE. संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से कार्य को करने के साधन का बोध हो उसे करण कारक कहते हैं। जैसे मोहन कलम से लिखता है, यहाँ लिखने का साधन कलम है, अतः कलम करण कारक है। इसका चिन्ह से है।
चार, संप्रदान कारक, डेटिव CASE. जिसके लिए कोई काम किया जाए या जिसको कुछ दिया जाए वह संप्रदान कारक होता है। इसके चिन्ह को, के लिए हैं, जैसे एक, भिखारी को भिक्षा दो। दो, पिताजी राम के लिए पुस्तक लाए। पहले वाक्य में भिखारी तथा दूसरे वाक्य में राम संप्रदान कारक हैं। पांच, अपादान कारक, एब्लेटिव CASE. शब्द के जिस रूप से अलग होने का भाव प्रकट हो उसे अपादान कारक कहते हैं। इसका चिन्ह से है, जैसे एक, बादल से बूंदें गिरती हैं। दो, गंगा हिमालय से निकलती है। पहले वाक्य में बूंदों के बादल से अलग होने तथा दूसरे वाक्य में गंगा के हिमालय से अलग होने का भाव प्रकट हो रहा है। अतः बादल तथा हिमालय अपादान कारक हैं। छह, संबंध कारक, Possessive case. जब संज्ञा अथवा सर्वनाम का अन्य संज्ञा अथवा सर्वनाम के साथ संबंध दिखाया जाए तो वहां पर संबंध कारक होता है। इसके चिन्ह का, की, के आदि हैं, जैसे एक, राम का भाई मोहन गया। दो, रमेश के पिताजी आए। तीन, गीता की माताजी खाना बना रही हैं। पहले वाक्य में राम का भाई के साथ, दूसरे वाक्य में रमेश का पिता के साथ, तीसरे वाक्य में गीता का माता के साथ संबंध दिखाया गया है। अतः राम, रमेश, गीता संबंध कारक हैं। सात, अधिकरण कारक, लोकेटिव CASE. शब्द के जिस रूप से क्रिया के आधार का बोध हो उसे अधिकरण कारक कहते हैं। सरल शब्दों में कहा जा सकता है कि जहां पर या जिसमें क्रिया घटित हो वहां अधिकरण कारक होता है। जैसे एक, पिताजी कमरे में बैठे हैं।
दो, शिवम ने मेज पर बस्ता रखा। ऊपर के वाक्यों में बैठे हैं क्रिया का आधार कमरा है तथा रखा क्रिया का आधार मेज है। अतः कमरा तथा मेज अधिकरण कारक हैं। अधिकरण कारक के चिन्ह में, पर, के ऊपर, के अंदर हैं। आठ, संबोधन कारक Vocative case. जब किसी संज्ञा अथवा सर्वनाम को संबोधित करने या उसका ध्यान आकर्षित करने का बोध हो तो वहां पर संबोधन कारक होता है। इसके चिन्ह हे, अरे, ओ, अजी आदि हैं। संबोधन कारक के बाद संबोधन चिन्ह का प्रयोग होता है, जैसे एक, हे भगवान मेरी रक्षा करो। दो, अरे लड़कों मैदान में पहुंचो। ध्यान दीजिए, से का प्रयोग करण कारक में साधन के रूप में तथा अपादान कारक में अलग होने के अर्थ में होता है। विभक्ति प्रथमा कारक कर्ता चिन्ह ने। विभक्ति द्वितीया कारक कर्म चिन्ह को। विभक्ति तृतीया कारक करण चिन्ह से द्वारा साधन के अर्थ में। विभक्ति चतुर्थी कारक संप्रदान चिन्ह को के लिए। विभक्ति पंचमी कारक अपादान चिन्ह से अलगाव के अर्थ में। विभक्ति षष्ठी कारक संबंध चिन्ह का, की, के, रा, री, रे आदि। विभक्ति सप्तमी कारक अधिकरण चिन्ह में पर। विभक्ति संबोधन कारक संबोधन चिन्ह हे, ओ, अरे आदि।